हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel education teach ashok में। तो देखिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो जो है आप सभी संविदा कर्मचारियों के लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है। खासकर फ्रेंड्स ये वीडियो जो है पंचायत सहायकों के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और देखिए फ्रेंड्स, इसके साथ मैं आप लोगों को बता दें कि जो भी उत्तर प्रदेश के होमगार्ड्स हैं उनके लिए जो है ये वीडियो काफ़ी बड़ा जो है खुशखबरी लेकर आने वाला है। तो फ्रेंड्स आप लोग जो है अगर एक संविदा कर्मचारी है, खासकर जो है पंचायत सहायक हैं या आप होमगार्ड्स हैं, तो ये वीडियो जो है आप दोनों के लिए काफ़ी हद तक जो है इम्पोर्टेंट होने वाला है। और देखिए फ्रेंड्स, जितने भी संविदा कर्मचारी हैं, चाहे वे जो है किसी भी विभाग में कार्यरत संविदा या आउटसोर्सिंग कर्मचारी हैं, तो आप लोग भी जो है इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है। लेकिन फ्रेंड्स आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहला चीज़ जो है आइए आप लोगों को बता देते हैं, पंचायत सहायकों से रिलेटेड जो है एक न्यूज़ सामने निकल कर आ रही है, जैसा कि जो है आप लोग इस पेपर आर्टिकल में भी देख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा हुआ कि पंचायत सहायकों का जो है शोषण बंद करे योगी सरकार, राजस्थान के समान यूपी में भी मानदेय लागू करे। फिर देखिए फ्रेंड्स, आगे लिखा है कि उत्तर प्रदेश के पंचायत सहायकों ने अपनी मांगों को लेकर प्रदेश के समस्त जनपदों में विधायकों को ज्ञापन देकर अपना विरोध दर्ज कराते हुए कहा कि एक तरफ जहां राजस्थान के पंचायत सहायकों का मानदेय इक्कीस हजार रुपये प्रतिमाह है, वहीं उत्तर प्रदेश में हम पंचायत सहायकों का जो मानदेय है ये मात्र छः हजार रुपये है। आखिर क्यों? ऊपर से जो है स्वास्थ्य विभाग, समाज कल्याण विभाग तथा कृषि विभाग का समस्त कार्य जो है पंचायत सहायकों से ही लिया जाता है। सभी प्रकार के सर्वे, पेंशन सत्यापन इत्यादि के कार्य जो है पंचायत सहायकों से ही लिया जाता है, किंतु फिर भी जो है पंचायत सहायकों का मानदेय जो है छः हजार रुपये से अधिक नहीं बढ़ाया जा रहा है तथा डीबीटी के माध्यम से जो है पंचायत सहायकों के मानदेय का भुगतान भी नहीं दिया जा रहा है, जो उनका जो है शोषण है और उत्पीड़न भी है। ऊपर से जो है फर्जी भुगतान का विरोध करने की स्थिति में ग्राम पंचायतों द्वारा जो है नौकरी से निकलने की धमकी भी जो है पंचायत सहायकों को दी जाती है, जो शोषण और भ्रष्टाचार दोनों है। और इसी कारण के चलते जो है तमाम पंचायत सहायकों ने भी जो है त्यागपत्र दे दिए हैं। अतः योगी आदित्यनाथ को तत्काल जो है इस पर विचार करना चाहिए और हमारी मांगों को जो है मानना चाहिए, हमारे मानदेय जो है बढ़ाने चाहिए, डीबीटी से भुगतान दिया जाना चाहिए और बाहरी व्यक्ति से जो है भुगतान पर भी रोक लगाई जानी चाहिए। गौरतलब है कि माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ग्राम पंचायतों को हाईटेक बनाने का जो दावा किया था, उस दावे की जो है हवा तब निकलती प्रतीत हो रही है जब डबल इंजन की सरकार द्वारा ही नियुक्त किए गए पंचायत सहायकों की आवाज़ को दबाकर उनका बड़े पैमाने पर जो है शोषण और उत्पीड़न किए जाने लगा, उनकी मांगों को जो है नज़रअंदाज कर दिया गया।
क्योंकि एक तरफ जहाँ राजस्थान के पंचायत सहायकों का मानदेय इक्कीस हजार रुपये प्रति माह है तथा उत्तराखंड के पंचायत सहायकों का मानदेय जो है अट्ठारह हजार रुपये प्रति माह है, वहीं उत्तर प्रदेश के पंचायत सहायकों का मानदेय आखिर छः हजार रुपये क्यों है? इस संबंध में जो है जो भी पंचायत सहायक हैं इनके द्वारा जो है माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से जो है ज्ञापन भेजकर जवाब मांगा गया है। और देखिए फ्रेंड्स, फिर आप लोगों को बता दें कि आगे लिखा है कि माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जिन्होंने जो है उत्तर प्रदेश की सभी ग्राम पंचायतों को हाईटेक बनाने का दावा किया था और आज स्थिति यह बन गई है कि पंचायत सहायकों को त्यागपत्र देने की नौबत पर भी जो है डबल इंजन डबल इंजन अकेले जो है डबल इंजन सरकार द्वारा जो है इस बात पर जो है किसी भी तरीके का जो है विचार विमर्श नहीं किया जा रहा है। और देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें कि अकेले जो है बस्ती जनपद में लगभग 124 पंचायत सहायकों के पद रिक्त हैं, जिनमें जो है लगभग बावन पंचायत सहायकों ने त्यागपत्र दे दिया है तथा बहत्तर ग्राम पंचायतों में नियुक्ति विवाद के चलते नहीं हो पाई है। अब क्या ये मान लिया जाए कि यह जनपद जो है पूरी तरह से हाईटेक बन चुका है? इसी तरह से जो है समूचे प्रदेश की ग्राम पंचायत हाईटेक बन चुकी है, जो मुख्यमंत्री के कथनी करनी में भेद स्पष्ट करता है। इसके अलावा भी जहां महिला पंचायत सहायक की नियुक्ति हुई है वहां उनके सुरक्षा के गारंटी क्या है, यह प्रदेश की महिला पंचायत सहायक पूछना चाहती है माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से। और साथ ही साथ जो है पूछना चाहती है कि उनका मानदेय राजस्थान के पंचायत सहायकों के समान जो है कब तक किया जाएगा और यदि नहीं बढ़ाया जा रहा है तो क्यों का का कारण उनका शोषण कब रोका जाएगा, उत्पीड़न कब बंद किया जाएगा। सरकार द्वारा जो है बलरामपुर, उन्नाव, बस्ती के पंचायत सहायकों द्वारा मुख्यमंत्री से जवाब मांगा गया है कि क्या ग्राम पंचायत पंचायत सहायकों की नियुक्ति सरकार द्वारा हमारा शोषण करने के लिए किया गया था। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को कुल मिलाकर बात ये बता दें कि जो भी आप आप लोग स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, बलरामपुर, उन्नाव व बस्ती और अदर जिलों के जो भी पंचायत सहायक हैं इनके द्वारा जो है माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के पास अपना मानदेय जो है इक्कीस हजार रुपये प्रतिमाह जो है करने का ज्ञापन भेज दिया गया है। और देखिए फ्रेंड्स, अगर इस ज्ञापन पर जो है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा अगर इस पर जो है सहमति बन जाती है तो आप सभी पंचायत सहायकों का मानदेय जो है जो भी राजस्थान के पंचायत सहायक हैं उनके मानदेय के बराबर हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें कि हमने जो है आप लोगों को वीडियोज में पहले ही बताया था कि जो भी राजस्थान के पंचायत सहायक हैं उनका मानदेय जो है इक्कीस हजार रुपये प्रति माह है और जो भी उत्तराखंड के पंचायत सहायक हैं उनका मानदेय जो है अट्ठारह हजार रुपये प्रति माह है, लेकिन यूपी के पंचायत सहायकों का मानदेय छः हजार रुपये प्रति माह है।
तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोग जो है तुलना कर सकते हैं कि यूपी के पंचायत सहायकों का मानदेय जो है कितना हद तक कम है, जैसा कि आप लोग इस न्यूज़पेपर आर्टिकल में भी देख सकते हैं। हालांकि फ्रेंड्स, अगर इस ज्ञापन पर जो है माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा सहमति बन जाती है तो आप लोग जो है ये चीज़ श्योर मानकर चलिए कि आप सभी पंचायत सहायकों के मानदेय में वृद्धि अवश्य देखने को मिलेगा। और देखिए और देखिए फ्रेंड्स, इसके साथ में आप लोगों को ये भी बता दें कि जो भी यूपी के होमगार्ड्स हैं, इन लोगों का जो अब मानदेय होगा ये इकतीस हजार पाँच सौ रुपये प्रतिमाह होगा। यानी कि फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें कि यूपी के जो भी होमगार्ड्स हैं इनका जो मानदेय होगा अब इकतीस हजार पाँच सौ रुपये प्रतिमाह दिया जाएगा। हालांकि फ्रेंड्स, इनके मानदेय में वृद्धि का सबसे बड़ा ये जो रीजन बताया जा रहा है, ये आप लोगों को पता होगा कि ये जो डीए में वृद्धि हुई है इसी वजह से जो है इनके मानदेय में काफ़ी तेज़ी से जो है वृद्धि देखने को मिली है। और फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें कि जो भी यूपी के होमगार्ड्स हैं अब जो है इन्हें इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रतिमाह मानदेय दिया जाएगा। और अब जो है ये सैलरी अगर बात किया जाए कब से लागू किया जाएगा, तो आप लोगों को बता दें कि होली के पहले ही जो है इन लोगों के मानदेय में जो है ये वृद्धि देखने को मिल जाएगी। यानी कि अब जितने भी यूपी के होमगार्ड्स हैं इन लोगों को जो है होली के पहले ही जो है अब होली के पहले से ही जो है इनके मानदेय में वृद्धि का अब इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रतिमाह जो है इन्हें मानदेय दिया जाएगा। ये फैसला जो है यूपी के राज्य सरकार द्वारा ले लिया गया है और स्पष्ट रूप से जो है यूपी के राज्य सरकार द्वारा इस संबंध में भी कह दिया गया है। हालांकि फ्रेंड्स, आप लोगों को बता दें कि जैसे जैसे जो है लोकसभा का चुनाव नज़दीक आता हुआ दिख रहा है, वैसे वैसे जो है संविदा कर्मचारियों के मानदेय का भी जो है राज्य सरकार द्वारा जो है ख्याल रखा जा रहा है। हालांकि फ्रेंड्स, और जितने भी विभागों में कार्यरत आउटसोर्सिंग या संविदा या ठेके पर या दैनिक काम करने वाले कर्मचारी हैं, इन लोगों के मानदेय में भी जो है वृद्धि का जल्द ही जो है आदेश माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा दिया जा सकता है। और देखिए फ्रेंड्स, अगर इस संबंध में ऐसा कुछ भी न्यूज आता है तो हम जो है आप लोगों को वीडियो बनाकर जरूर बता देंगे। लेकिन फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो है इस वीडियो को देखने के बाद खूब ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिएगा। और आप लोगों को बता दें कि अगर आप लोगों का इस संबंध में कोई भी राय है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में भी जरूर बता सकते हैं। फिर चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।